हे फ्रेंड्स वेलकॉँ टू मैं चैनल वीगी दो फूदी आज मैं अपके सर केरेट केकी रेसिपी शेयर कुरूंगा अप इस रेसिपी को मॉम्स देव में बना सकते हैं यह बहुत डेलिशेस है अपके को सिंपल इंग्रेडियंट से डेकोरेट कर सेते मैंने क्रीम ना हम हापकॉप मिल्क में एक टीस्पुन मिने के मिक्स करके साइड में रख देंगे फिर एक मिकसिंग दाउल में हापकॉप शुगर और हापकॉप ओयल डालके शुगर मेल्ट होने टक मिक्स करेंगे अब इसमें मिल्क और मिनेगे मिक्षर को आड़ करके मिक्स करेंगे इससे केक फ्लॉफी बनेगा इसके बाद मैंने एक चन्नी में वान अब कप माईदा एक टीस्पून बेकिंग पावडर, हाप टीस्पून बेकिंग सोड़ा और एक टीस्पून डाल चिनीर पावडर को डाल के चान लिया है फिर सरे ड्राइ इंग्रेडिन को कट्टन फॉल्मेटर में मिक्स करेंगे अगर केक बेक्टर ठीक हो जाएगा थोड़ा मिल्क आड़ करके मिस कर दीजिए इसके बाद एक टीस्पून बेकिंग्रेडिन करके डाल दीजिए अब में इंग्रेडिन कारेट को ग्रेड करके डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स करें अब केक टिन को ओईल से ग्रीस करके मेड़ा को डश करें इसके बाद केक पैटर को टिन में डालके 180 डिग्री में बेक कीजिए अब केक को बटर फ्रोस्टिन से डेकोरेड करने के लिए रूम टेंपरेचर में रखा हुआ हाप कप बटर लेंगे उसमें वान कप शुगर पाड़ो डाल के मिक्स करेंगे के बाद वैनिला एकसंस डाल दे अब केक बेक हुचुका है इसे थंडा होने के लिए रख दीजिए अब स्पॉंज के टॉप लेयर को निकल देंगे अच्छे से कट करके फिर केक के बीच में नाइव से मार करके डो पार्ट में काट दीजिए अब उपर लेयर को निचे रखके और बटर किम को से इवनली स्प्रेट करें अब इसके उपर निचे वाला लेयर को रख दीजिए और बटर क्रेम का एक कोट अच्छे से लगा के फ्रीज में रख दीजिए यह थन्दा होने के बद फाइनल लेयर के लिए बटर क्रेम को फिर से स्प्रेट करें हमारा ब्राटर फ्रोस्टिंग हो चुका है चलिए फ्रेंड्स डेकुरेशन देखते हैं अब सिंपल वे में डेकुरेशन के लिए रोस्टेड अलमंड और ग्रेटेड केरेट यूस्ट किया है सेकेंड स्टैल डेकुरेशन में केक सर्फिस के उपर बेटर पैपर से स्कौन बनाके उसमें में टिल चॉकलेट डालके टूर लाइन स्ट्रॉ करके और साइड में ग्रेटेड केरेट स्प्रेट करें चॉकलेट नेट के लिए बेलन को बटर पैपर से रोल करके उसके उपर क्रिसकोस पैटन में चॉकलेट को कौन से डाले और साइड को जॉइन कर दे यह रेक्टेंगल जैसे बनेगा और फ्रीज में रख दे फूद इस हमारे के ग्रेडी है थैंक्स फूर वाचिंग झालेट